नमस्कार दोस्ता आपका स्वागत है आज जो हम कहानी देखने वाले है उसको मैंने पैरनॉर्मल विटनेस नाम का एक शो लगता था डिस्कावरी पे उससे लिया है ये डेव ने आमके एक इंसान की कहानी है और उसके बेटी की उसको हमने नाम दिया है ग्रेस डेव एक जग पे घर लिया था दोस्तों एक सची कहानी ही है और वो जो घर था वो मतलब थोड़ा सा ऐसा टाइप का था जहां से बहुत ही मतलब दो कदमों में ही उनके सामनी घर के सामने ही हाईवे था आपने भी ऐसे कुछ घर देखे होंगे तो वो घर कुछ वैसा ही था और डेव ये तो अब उनको एक वहाँ पर मतलब वो बहुत ही जादा सस्ते में मिला था पहले तो उनको लागा कि हाईवे एकदम बाजू में है इसलिए वो सस्ता था लेकिन बाद में उनको ये पता चला कि घर में कुछ पार पैर नार्मल चीज़े घट रही है मतलब कही ना कही वो शा तो बहुत जादा उसकी डर लगता था किसी जगह पर वो कहती थी कि मतलब वहाँ पर एक गराज-था घर का गराज घर का अब करती थी उस वक्त वह कहते थी कि मुझे किने किसी निगेटिव शक्ति का है यहाँ पर आदबास हो रहा है ऐसे कुछ दिन उनका चला दोस्तों लेकिन बाद में क्या हुआ कि उनके घर में मतलब वो जो बुरी शक्ति थी वह वहाँ से चली गई और वहाँ पर बाद में ग्रे साइज वगरा करते थे एक बार ग्रेस वहाँ पर आई और उसने कहा कि आपके फिछे के साइड वहाँ पर निग बैटा है और अपनी बाइक रिपेर कर रहा है यह बात थोड़ा सा कैसे होता है चोटे बच्चे कभी कभी कालपनिक दोस्त कोई भी बना लेते है तो उनको को है वहाँ पर दो-तिन मेने पहले एक लड़का रहता था जिसका नाम था निकोलस और उसको बाइक में बहुत इंट्रेस्ट था यह बात सुनकर इसके ममी पपो का एकदम शाक लगा कि यह तो हमारी बेटी को यह सारी जानकारी भी नहीं है और वो कह रही थी कि निक अंकल कहा गया है कि यह जब निक आत्मा वहाँ पर आई तब वो बुरी शक्तिया को उसने शायद मतलब कहीं पर दूर भेजने की कोशिश करी क्योंकि इस परिवार को उसको प्रिवार को प्रोटेक्ट करने के लिए वह वहाँ पर था बाद में क्या हुआ दोस्तों कि उसके घर वालों ने ये कहा मतलब पोड़सी वालों ने बाद में ये कहा कि जो निकोलस यहाँ पर रहता था कुछ मेनों पहले उसका एक बाइग एक्सिडेंट में मृत्य हो गई और वो उस दिन मतलब खतम हो गया था और बाद में उस घर पे कोई भी नहरे के लिए नहीं आया था बा वहाँ पर आकर वो वेत नाम की थी मतलब उसका जनव वहाँ पर हुआ था तो वेत नाम के जैसे उनका मतलब संस्कुरूती से जिस तरीके से आत्मा को वगरा शुद्धी करते है या फिर उनके मौक्ष के लिए प्रयत्न करते है वैसे उन्होंने पुजा करने की कोशिश की क्यों? क्योंकि कही ना कही हाँ वो प्रोटेक्ट करने के लिए आया है निकॉलस लेकिन फिर भी उसकी ये जगा नहीं है उसको अब उसके आत्मा के सफर के लिए जाना होगा क्योंकि वो updates प्रूथवी पर नहीं है तो इस वज़े से उन्होंने एक spiritual किया और उसके बाद वो नीक जो था उसके आत्मा कहीना कही वहाँ से मुक्त हो गई यह जो grace है दोस्तो अभी वो बड़ी हो गई है तकरीबन यह 10-12 साल पहले की बात है तो वो बहुत ही चोटी थी लेकिन grace आज भी यही कहती है कि वो अपने उसका जो अंकल था या फिर वो कहती है कि वो मेरे एकदम मतलब जैसे मेरे बड़े जैसे अंकल बगर होते है हमारे चाचा तो इस तरीके से वो कहीना कई मुझे पहर करता था मुझे मतलब दिखता था उसके आखों में मेरे लिए प कहते है वह पर कुछ अच्छी भी आत्माइ होती है जो हमें मतलब कहीना कई प्रोटक्ट करने की कौशिश करते है तो ऐसी ये चीजे है और मतलब ऐसी जो कहानी है उससे हम यही सीख सकते है कि जितना उसके हम अच्छे मार्कपर चलने की कोशिश करे हैं अच्छे रास्ते करने की कोशिश करती है जिनोंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही जादा दुखी है जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ इरिग्रेशन की ओडियोस भेजी जाएगी जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइ अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो गुरुपया इस नंबर पर वाटस अप मैसेज करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद